जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों। geography की क्लास में आपका स्वागत है और आज हम शुरू करने जा रहे हैं आपकी सेकंड बुक, और सेकंड बुक का नाम है भारत लोग और अर्थव्यवस्था। और टॉपिक स्टार्ट करेंगे आपके पहले चैप्टर से, जिसका नाम जनसंख्या वितरण घनत्व वृद्धि और संगठन है। यानी भारत के संदर्भ में हम इतनी चीजों के बारे में पढ़ेंगे। अब एक चीज आपके याद आ रहा होगा, फर्स्ट बुक का जब आपने सेकंड चैप्टर किया तो उसके अंदर भी तो आपने वितरण घनत्व वृद्धि है वो इनको जाना। इसका मतलब इन शब्दों के अर्थ, इनकी परिभाषा यानी बेसिक जो कंसेप्ट है वो हमने उस चैप्टर के अंदर कर लिया। अब उसको रिपीट करने की आवश्यकता है वो नहीं है। बस इंडिया के संदर्भ में जो मेन तथ्य हैं उनको ही अब हमें ध्यान में रखना है। परीक्षा की दृष्टि से भी आपको उतनी ही चीजें ध्यान में रखनी है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे और आज बात करेंगे दो तथ्यों को लेकर। और सबसे पहले हम जान ले जनसंख्या आंकड़ों के स्रोत, सोर्स क्या है इंडिया में। आपको पता है किसी भी देश के जो लोग होते हैं यानी वहां की जो जनसंख्या होती है वही उसके वास्तविक धन होते हैं, वही उसके वास्तविक संसाधन होते हैं, और ये संसाधन ही अन्य संसाधनों का इस्तेमाल करते हैं और उनके इस्तेमाल की नीतियां बनाते हैं। तो इसलिए उनको पढ़ना बहुत जरूरी हो जाता है। तो सबसे पहले तो बात करें भारत में जनसंख्या के आंकड़ों के जो स्रोत हैं वो कितने टाइम में इकट्ठे किए जाते हैं, यानी भारत की जो जनगणना है वो कितने टाइम पर होती है। तो ये ध्यान रखिए, प्रति 10 वर्ष में, हर 10 साल बाद में भारत की जनसंख्या है उसकी गणना कर ली जाती है। अब दूसरा प्यारा सा प्रश्न आता है कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुई। पहली बार जब जनगणना हुई वो ईयर ध्यान में रखना है, वो है 1872 ईस्वी में, जब भारत के ऊपर अंग्रेजों का राज था उसी टाइम। एक प्यारा सा प्रश्न और बनता है, भारत में पहली संपूर्ण जनगणना कब हुई? ध्यान रखिएगा, पहली संपूर्ण जनगणना ये हुई 1881 में। पहली 1872 में हुई, लेकिन पूरे भारत के अंदर नहीं हुई, कुछ विशेष इलाकों के अंदर हुई। और फिर ये डिसाइड हो गया भी अब हर 10 साल बाद है वो जनगणना किया करेंगे। तो इसके साथ ही 1881 के अंदर पहली संपूर्ण जनगणना है वो की गई, और इसके बाद हर 10 साल बाद इंडिया में जो पॉपुलेशन की काउंटिंग है वो होने लगी। इसी कड़ी के अंदर बात करें भी अंतिम जनगणना कब हुई, जो संख्या के हिसाब से 15वीं जनगणना थी, ये जनगणना हुई इंडिया के अंदर 2011 में। अब इसके हिसाब से आगे 10 साल बाद 2021 में होनी थी, लेकिन कोविड की वजह से सारा डिस्टरबेंस है वो हो गया।
तो संपूर्ण जनगणना 1881 में और 15वीं जनगणना जो हमारे सिलेबस के अंदर है 2011 वाली। और इसके आधार पर बात करें तो इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो थी 121 करोड़। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? 121 करोड़ है। और ये पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है भी अगर आप उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और ओशियना जो ओसेनिया महाद्वीप है, उन तीनों महाद्वीप की अगर पॉपुलेशन काउंट कर लो ना, तब भी इंडिया की पॉपुलेशन ज्यादा रहती है। 2011 के इन्हीं आंकड़ों के हिसाब से बात करें तो विश्व के अंदर जनसंख्या की दृष्टि से भारत का दूसरा स्थान है। तो अब ये इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है स्रोत के बारे में। और एक चीज ध्यान रखिएगा, 2011 के जनगणना के जो प्रोविजनल डाटा यानी स्टार्टिंग में जो डाटा आए थे वही हमारे सिलेबस के अंदर है। बाद में कुछ टाइम बाद में फाइनल डाटा आ गए थे, वो हमारे सिलेबस के अंदर नहीं है। प्रोविजनल डेटा के ऊपर ही बात हम करेंगे। चलिए इसी कड़ी में अब बात करते हैं भारत के अंदर जनसंख्या के वितरण की, और वो वितरण भी कैसा है, असमान वितरण है। और यही बात हमने विश्व के संदर्भ में भी पढ़ी, भी विश्व के अंदर भी जनसंख्या का वितरण है यानी वो असमान है। वितरण का मतलब होता है धरातल के ऊपर लोगों का जो फैलाव है वो एक जैसा नहीं है, कहीं पर लोग ज्यादा रहते हैं, कहीं पर लोग कम रहते हैं। तो अब हम भारत के संदर्भ में वितरण को लेकर कुछ डेटा आपको ध्यान में रखना है। पहला प्यारा प्रश्न यही बन जाएगा, भारत के अंदर किस राज्य की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जो राज्य है वो है जी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ये देख लीजिए, ये रहा उत्तर प्रदेश। यहां पर आप देखेंगे डॉट ज्यादा लगा रखी है, यानी यहां पर पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है यूपी के अंदर। दूसरा जो स्टेट आता है उसका नाम है महाराष्ट्र। आपको ये ध्यान में रखने पड़ेंगे दो चार स्टेट। तो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन इंडिया में 2011 के, के आंकड़ों के अनुसार किसकी है? उत्तर प्रदेश की। दो नंबर पे आता है महाराष्ट्र, ये लीजिए, ये दो नंबर पे यहां पर है महाराष्ट्र। तीन नंबर पे जो स्टेट आता है वो है बिहार, जनसंख्या की दृष्टि से तीन नंबर पे बिहार, ये लीजिए यूपी के पास। और चार नंबर पे स्टेट आता है वो है बिहार के पास में ही पश्चिम बंगाल। तो ये चार स्टेट ध्यान रखिए जहां पर पॉपुलेशन इंडिया में सबसे ज्यादा है। एक नंबर उत्तर प्रदेश, दो नंबर पे महाराष्ट्र, उमा को बीपी है भाई, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार और पश्चिम बंगाल, ये चार सर्वाधिक जनसंख्या वाले राज्य हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। सबसे कम पॉपुलेशन की बात करते हैं तो वो है सिक्किम आता है, सिक्किम की सबसे कम है। और बाकी आप देखेंगे, ये डॉट वाला मैप देखेंगे तो कहीं पर डॉट कम, कहीं पर ज्यादा है, जो कि पॉपुलेशन की फैलाव को यहां पर बिंदुगत मैप की जो विधि है उसके माध्यम से बताया गया है। अब आपके दिमाग में एक चीज आ जानी चाहिए जो हमने फर्स्ट बुक में की है भी, जनसंख्या का वितरण असमान क्यों है? क्योंकि जनसंख्या के वितरण और घनत्व को कुछ भौगोलिक, आर्थिक और सामाजिक और राजनीतिक कारक है वो प्रभावित करते हैं। जैसे जहां पर पानी की उपलब्धता ज्यादा होगी वहां पर आपको पॉपुलेशन ज्यादा मिलेगी, यानी जो मैदानी, जो तटीय मैदानी जो भाग है, ये गंगा यमुना का जो क्षेत्र है, यहां पर आपको पॉपुलेशन ज्यादा मिलेगी। जहां पर रहने के लिए अनुकूल जलवायु होती है उन स्टेट्स के अंदर लोग ज्यादा रहना पसंद करते हैं। जहां पर उपजाऊ मिट्टी होती है वहां पर लोग हैं वो ज्यादा रहेंगे, पॉपुलेशन आपको ज्यादा मिलेगी। समतल जो मैदानी भाग है वहां पर पॉपुलेशन ज्यादा मिलेगी। और नगरीकरण के कारण शहरों की जनसंख्या बढ़ रही है। नगरीकरण का मतलब हो गया जहां पर शिक्षा और स्वास्थ्य की सुविधाएं हैं वो शहरों में बढ़ रही है, तो गांवों से लोग ज्यादा प्रवास करके शहरों की तरफ जा रहे हैं। औद्योगिकरण यानी उद्योग जहां पर ज्यादा पनप रहे हैं तो लोगों को वहां पर रोजगार मिलता है, तो औद्योगिकरण नगरीकरण के कारण है वो शहरों की पॉपुलेशन है वो बढ़ रही है। तो इस हिसाब से अगर आप देखते हैं जो हमने सर्वाधिक जनसंख्या वाले स्टेट्स की बात करते हैं तो जो मैदानी इलाका है इंडिया का वो, और जो तटीय जो इलाका है वहां पर आपको जो पॉपुलेशन है वो ज्यादा मिलती है। इन क्षेत्रों के अंदर पॉपुलेशन आपको ज्यादा मिलेगी बजाय दूसरे स्टेट की तुलना में। तो ये हो गए वितरण के संदर्भ में आपको इतनी बातें ध्यान में रखनी है। अब चलिए बात कर लेते हैं जनसंख्या के घनत्व को, यानी डेंसिटी, पॉपुलेशन की डेंसिटी किसे कहते हैं? फर्स्ट बुक में हो चुका है ना, कुल जनसंख्या और कुल क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है उसे ही पॉपुलेशन डेंसिटी है वो कहा जाता है। और जनसंख्या के वितरण की तरह जनसंख्या का घनत्व भी आपको असमान ही भारत के अंदर मिलेगा। अब एक डेटा आपको ध्यान में रखना है, 2011 के आंकड़ों के अनुसार भारत का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो है 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो भारत का 2011 की जनगणना के अनुसार पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है? तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। उन्नीस सौ इक्यावन में यही जो संख्या थी वो केवल 117 थी। देखिएगा 200 से अधिक जो डेंसिटी है वो बढ़ गई। तो 2011 में कितनी होगी? तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर होगी। अब हमें जैसे जनसंख्या वितरण के अंदर बात की थी भी सबसे अधिक जनसंख्या किन स्टेट्स में है, सेम वही बात यहां पर करेंगे भी सर्वाधिक डेंसिटी वाले घनत्व वाले राज्य कौन से हैं। सबसे पहले हम राज्य की बात कर लें, राज्य की। तो राज्य की अगर बात करें तो एक नंबर पे आता है बिहार, एक नंबर पे बिहार। ध्यान रखिएगा जनसंख्या के अंदर एक नंबर पे है उत्तर प्रदेश, और जनसंख्या घनत्व के अंदर पहला जो स्टेट है वो अपना कौन सा है? बिहार है। और इसका थोड़ा सा आंकड़ा भी ध्यान में रख लीजिएगा, और वो है 1102 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, जो हमारे सिलेबस में उन्हीं के डेटा की बात करूंगा। नंबर दो पे अगर हम बात करें तो वो स्टेट है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल का जनसंख्या घनत्व है वो दो नंबर पे है, और इसके डेटा की बात करें तो वो है एक हजार उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर की बात आती है। तीन नंबर पे जिस स्टेट का नाम आता है वो है केरल। केरल का नाम आता है और वो है आठ पांच नौ यानी आठ सौ उनसठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। चार नंबर पे फिर उत्तर प्रदेश आ जाता है, आठ सौ उनतीस अट्ठाईस की बात आ जाती है। तो ये तीन स्टेट आप वो ध्यान रखिएगा। राज्यों की बात कर रहा हूं, बिहार का जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा है, फिर पश्चिम बंगाल और फिर केरल का है। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अगर आपसे पूछ ले तो न्यूनतम यानी मिनिमम, तो ध्यान रखिएगा वो है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व 2011 के अनुसार सबसे कम है और वो कितना है? सेवनटीन, सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो पहला स्टेट, दूसरा, तीसरा, ये मैक्सिमम राज्यों की बात कर रहा हूं, केंद्र शासित प्रदेश की बात नहीं कर रहा अभी। और सबसे कम है वो अरुणाचल प्रदेश। और टोटल एवरेज आंकड़ा कितना है? तीन सौ बयासी। सबसे अधिक हो गया बिहार का। नंबर दो पे कौन सा हो गया? पश्चिम बंगाल का। और नंबर तीन पे कौन सा हो गया? केरल का। और सबसे कम की बात करें तो कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश है राज्यों में। अब एक चीज आपको और ध्यान रखनी पड़ेगी विशेष है, और वो है केंद्र शासित प्रदेश को लेकर।
ये भी नोट कर लीजिएगा। केंद्र शासित प्रदेश, यूनियन टेरिटरी 2011 में जो यूनियन टेरिटरी थी उसके हिसाब से बात हो रही है। यहां पर हम कोई नए राज्यों और उनके केंद्र शासित प्रदेशों की बात नहीं कर रहे, क्योंकि जनसंख्या हम कौन सी ले रहे हैं, 2011 वाली। तो 2011 में जो राज्य थे और जो केंद्र शासित प्रदेश थे उनकी पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं। इसमें आपको ध्यान में रखना है, सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है उसका नाम है दिल्ली। दिल्ली। और इसका जो आंकड़ा है वो है ग्यारह हजार दो सौ सत्तानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ग्यारह हजार दो सौ सत्तानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर दिल्ली। राज्य पूछे तो बिहार है, और राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश दोनों में पूछे तो सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व कहां का हुआ फिर भाई दिल्ली का, दिल्ली का। अब बाई चांस प्रश्न आपसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों का ही कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाए भी कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है, और ऑप्शन में आपको दिल्ली और बिहार दोनों ही मिले, तो ध्यान रखिएगा प्रश्न की भाषा भी तो राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से है। सीधी सी बात है, अगर बिहार और दिल्ली ऑप्शन के अंदर आता है और प्रश्न के अंदर सिर्फ राज्य पूछता है तो आप उत्तर लगाएंगे बिहार, और जब कुछ भी नहीं दिया, न राज्य दिया न केंद्र शासित का दिया प्रश्न के अंदर, तब उत्तर दिल्ली आ जाएगा अगर ऑप्शन के अंदर है तो। कई बार क्या होता है, ऑप्शन में दिल्ली भी नहीं है और ऑप्शन में बिहार भी नहीं है, और प्रश्न आ गया कि सबसे अधिक भी जनसंख्या घनत्व वाला राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है, तो आपको 100% कोई पश्चिम बंगाल या केरल इनका जरूर नाम है वो मिल जाएगा। तो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर पॉपुलेशन घनत्व है, जो डेंसिटी है, सबसे ज्यादा बिहार, दो नंबर पे पश्चिम बंगाल, तीन पे केरल है। और जनसंख्या वितरण में हमने क्या देखा, सबसे अधिक पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश की, दो नंबर पे महाराष्ट्र, तीन नंबर पे बिहार और चार पे पश्चिम बंगाल था। जो तीन और चार पे है वो डेंसिटी में एक और दो नंबर पे है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है, आंध्र प्रदेश मत कर देना भाई, अरुणाचल प्रदेश का है सत्रह। और सबसे अधिक पॉपुलेशन डेंसिटी वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, दिल्ली, ग्यारह हजार दो सौ सत्तानवे। एक विशेष बात और ध्यान रख लीजिएगा, एक यूनियन टेरिटरी, एक केंद्र शासित प्रदेश छोड़ दें आप, कौन सा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अगर आप इसको छोड़ दें, बाकी सभी यूनियन टेरिटरी का जनसंख्या घनत्व बहुत हाई है, राज्यों से कहीं ज्यादा है, चाहे दिल्ली है, चंडीगढ़ है, दादर नगर हवेली है, पुडुचेरी, लक्षद्वीप, इन सब की पॉपुलेशन डेंसिटी है वो सबसे ज्यादा ही मिलेगी, राज्यों से भी ज्यादा मिलेगी। तो किस केंद्र शासित प्रदेश की पॉपुलेशन डेंसिटी है वो सबसे कम है, तो वो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह है और इनकी डेंसिटी है वो है 46 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। 46, 46, 46 की बात आ रही है। राज्यों की बात करें तो कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश। कितनी है भाई? सत्रह, सत्रह। तो ये इतनी बात आपको इंडिया की डेंसिटी के संदर्भ में ध्यान में रखनी है, कोई प्रश्न गलत नहीं होगा आपका, बस थोड़ी थोड़ी बातें ही तो रखनी है। और हम मानचित्र के ऊपर अभ्यास भी कर रहे हैं और आपको करना भी है। तो हो गई दो चीज। अब एक चीज और समझ लीजिए चलते चलते, वो ये है भी भारत क्या है? भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो हमें कुछ एग्रीकल्चर और पॉपुलेशन के ऊपर भी बात कर लेनी चाहिए। अभी तक तो हमने गणितीय जो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है, कुल जनसंख्या बटा कुल क्षेत्रफल, उसकी बात की है। अब हम करने जा रहे हैं कि भारत में कुल कृषि भूमि पर जनसंख्या के दबाव को जानने के दो तरीके होते हैं, दो फॉर्मूले यूज होते हैं, जिसमें एक का नाम है कायिक घनत्व और दूसरे का नाम है कृषि घनत्व। दोनों का फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। एक बार पुनः मैं नॉर्मली अंकीय जो घनत्व निकालते हैं हम पॉपुलेशन का, उसको लिख दूं। उसके लिए हम यूज करते हैं कुल जनसंख्या बटा में कुल क्षेत्रफल। ये नॉर्मली गणितीय फॉर्मूला है जिसके आधार पर पहले अभी हमने जो डेटा किए। एग्रीकल्चर की बात आती है तो दो बात, कायिक घनत्व और कृषि घनत्व। आपसे कायिक घनत्व निकालने का पूछ ले तो ध्यान रखिए ऊपर तो वही कुल कृषि, कुल जनसंख्या की बात है, नीचे का ध्यान रखना है। यहां सिर्फ कुल क्षेत्रफल है, अभी इंडिया का जो कुल क्षेत्रफल है उसकी बात है, लेकिन यहां क्या है, कायिक में निवल कृषि क्षेत्र है। निवल का मतलब होता है नेट, नेट जो बोया गया जो क्षेत्र है, क्षेत्रफल है, उसकी बात। नेट कृषि क्षेत्र, नेट बोया गया जो क्षेत्र है वो लेना है, एरिया वो लेना है। तो कुल क्षेत्रफल वाली जगह क्या आ गया, निवल कृषि क्षेत्र, नेट एग्रीकल्चर एरिया लिखना है। ऊपर कुल जनसंख्या है तो वो कायिक घनत्व आ जाएगा। अगर आपसे कृषि घनत्व पूछ लें तो नीचे वाला तो वही निवल कृषि क्षेत्र जो आपने यहां लिखा वही चीज नीचे यहां लिख दिया फॉर्मूले के अंदर, लेकिन ऊपर कुल जनसंख्या की जगह आपको क्या लिखना है, कुल कृषि जनसंख्या लिखना है। कुल जनसंख्या की जगह कुल कृषि जनसंख्या, तो दोनों में एक फर्क है। कुल जनसंख्या और कुल क्षेत्रफल हमें याद रहता है, कायिक पूछे तो नीचे कुल क्षेत्रफल की जगह निवल कृषि क्षेत्रफल लिख देना है।
और कायिक घनत्व नहीं पूछकर कृषि पूछे तो कुल जनसंख्या की जगह कुल कृषि जनसंख्या करना है, बाकी वो सेम। अब बात ये आ गई कि कुल कृषि जनसंख्या का क्या मतलब होता है। ये शब्द आया ना, कुल कृषि जनसंख्या, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होता है कृषक यानी किसान, खेत में काम करने वाले मजदूर और उनके परिवार के सदस्य शामिल होते हैं। तो किसान, खेत में काम करने वाले मजदूर और उनके परिवार के सदस्यों की जो कुल जनसंख्या होती है वो कुल कृषि जनसंख्या है, वो कहलाती है। तो वो ऊपर लिख के नीचे नेट बोया गया क्षेत्रफल है उसका भाग दे दिया जाता है, तो वो कृषि घनत्व है वो हमें प्राप्त हो जाता है। तो बिल्कुल ही आसान से, और एक प्रश्न पैट आपका वितरण और घनत्व से आपके एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अब अब चलो चलते चलते अब आपसे एक प्रश्न पूछ लेता हूं। आज हम इतना ही करेंगे, अगले वीडियो सेशन के अंदर हम भारत की जनसंख्या वृद्धि को जानेंगे। मैं चाहता हूं भी अच्छे से हम क्लासरूम के अंदर ही सारी चीजें हैं वो क्लियर कर लें। एक बार चलते चलते रिवीजन भी कर लेते हैं। दो हजार भारत की जो जनगणना है वो 10 साल के अंदर होती है। अठारह सौ बहत्तर में पहली बार हुई, अठारह सौ इक्यासी में संपूर्ण हुई, फिर हर 10 साल बाद होने लग गई। 2011 में 15वीं जनगणना हुई, उसके अंदर भारत की जनसंख्या 121 करोड़, विश्व के अंदर दूसरे स्थान की बात आती है। सबसे अधिक जनसंख्या उत्तर प्रदेश की है, 2 नंबर पे आता है उस स्टेट का नाम है महाराष्ट्र, 3 पे बिहार और 4 पे आता है पश्चिम बंगाल। जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व राज्यों में बिहार का है और केंद्र शासित प्रदेश के अंदर दिल्ली का है। बिहार का 1102 है और दिल्ली का ग्यारह हजार दो सौ सत्तानवे का। सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है, 17 है, और सबसे कम केंद्र शासित प्रदेश जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, जहां 46 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर ही उसका जनसंख्या घनत्व है वो देखने को मिलता है। तो चलिए अब कमेंट करके आप ये भी बता दीजिएगा सबसे ज्यादा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व 2011 के अनुसार इंडिया में है। जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर आप लिखिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो सेशन में, तब तक जय हिंद, जय भारत।